वायनाड में चुनावी रैली के दौरान बोलते बोलते भावुक हो उठी प्रियंका गांधी। प्रियंका गांधी की भावुकता देख मचा बड़ा हड़कंप। केरल की वायनाड सीट पर उपचुनाव का कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने अपने लिए प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने रोड शो किया और बाद में एक जनसभा को भी संबोधित किया। प्रियंका गांधी ने अपने भाई और लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी का जिक्र करते हुए लोगों का धन्यवाद किया। उन्होंने कहा कि यहाँ की सीट छोड़ने का राहुल गांधी को बेहद दुख है। आपने तब उनका साथ दिया जब सबने मुंह मोड़ लिया। वो निजी तौर पर भी कहते हैं कि आप उनके लिए परिवार जैसे हैं। केंद्र सरकार पर हमला करते हुए कांग्रेस नेता ने कहा, बीजेपी सरकार के कारण समुदायों में भय, अविश्वास, गुस्सा व्याप्त है। मणिपुर में योजनाबद्ध तरीके से ऐसा किया जा रहा है। संविधान के मूल्यों से समझौता किया जा रहा है। नीतियां आम लोगों की बजाय पीएम के दोस्त के फायदे के लिए बनाए जाते हैं। किसानों और आदिवासियों की जमीन छीनी जा रही है। प्रियंका गांधी ने वायनाड के स्थानीय मुद्दों जैसे मेडिकल कॉलेज, जंगली जानवरों की समस्याओं का जिक्र करते हुए कहा, मैं राहुल गांधी की तरह यहाँ के मुद्दों को पूरी ताकत से उठाऊंगी। उन्होंने आगे कहा, आज हम संविधान, लोकतंत्र, बराबरी, सच्चाई की लड़ाई लड़ रहे हैं। इस लड़ाई में आप बराबर का भागीदार हैं। आप अपने वोट से सच का साथ दे सकते हैं। आप मुझ पर विश्वास करेंगे तो मैं आपको निराश नहीं होने दूंगी। वायनाड से लोकसभा प्रत्याशी ने ये भी कहा, मैं उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर उन मुद्दों के लिए लड़ूंगी जिन्हें वे अपने लिए महत्वपूर्ण मानते हैं। कुछ बुनियादी मुद्दे हैं, मेडिकल कॉलेज, मानव पशु संघर्ष, पानी के मुद्दे, लड़ाई जारी है। अगर मैं चुनी जाती हूँ और अगर नहीं भी चुनी जाती हूँ तो भी वायनाड से मेरा रिश्ता टूटने वाला नहीं है, इसलिए मैं यात्रा करना चाहती हूँ। अपने पिता राजीव गांधी और मदर टेरेसा को याद करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा, नामांकन से पहले वाली शाम में वायनाड में एक फौजी के घर गई। उनकी मां फ्रेजिया ने स्नेह दिया। उन्होंने मेरी माँ के लिए माला दी। एक ऐसी ही माला मुझे मिली थी जब पिता की मौत के बाद मदर टेरेसा माँ से मिलने घर आई थी। उन्होंने मुझे साथ काम करने को कहा। शादी के कुछ सालों बाद मदर टेरेसा की संस्था में काम करने गई। मैं बच्चों को पढ़ाती थी, सफाई और खाना भी पकाती थी। उनके साथ काम कर उनकी पीड़ा और सेवा का एहसास हुआ। ये तमाम चीज़ों का जिक्र प्रियंका गांधी से एक महिला ने किया, लेकिन प्रियंका गांधी ने कहा कि मुझे वायनाड की जनता पर भरोसा है और मैं चाहती हूं कि जिस तरीके से उन्होंने हमेशा से विश्वास यहाँ कांग्रेस पर जताया है, वैसे ही दोबारा वो जिताएं।